मैंने जो कहना था जहां का दिया आपने कुछ पूछने हैं तो पूछे ना उमर सर्थाब कर्फ़से यह जो मेर का मेंचिन जो हुई है इसे भास करके अलेक्षिन के बाद भी आभी भी कुछ सिग्नल नहीं आ रहा है तब आप मत वेट कर ये सिगनल का, आपको सिगनल नहीं आएगा, बीजेपी वाले एलेक्शन कर नहीं सकते, उनकी हिम्मत नहीं है, वो अच्छी तरह से जानते हैं कि लोगों के तरफ से उनको क्या रिस्पॉंस मिलेगा, पार्लिमेंट एलेक्शन कराना शायद इनकी पूरी नहीं होती, तो वो शायद पार्लिमेंट एलेक्शन भी नहीं कराते हैं, नहीं तो अभी तक सुप्रीम कॉर्ट में तो गवर्मन्ट विंडिया ने कहा था कि यहां अर्बन लोकल बॉडिज और पंचायद के एलेक्शन होंगे, लेकिन नोटिफिकेशन कहीं पर नह जैसे मैंने अपनी तक्रीर में कहा, इस से पहले असेंबली एलेक्शन 2014 में हुए थे, पांच साल से ज्यादा हो गए हमें गवर्नर रूल के अंदर, एक तरफ से ये कहा जाता है कि हालाद बहुत ज्यादा बहतर हो गए हैं 2019 के बाद, अगर बहतर हुए हैं तो एलेक्शन क कराये जा रहे हैं क्योंकि PJP वाले जो हैं वह लोगों का सामना नहीं नहीं कर सकते हैं, उनका हाल हुआ, बाकि Mā 재म Jahres, बाकि मुदू के बाद поддерж करने के जब वो पार्टियों की प्रिश् juba की मीटिंग होती हैं ये बात वहां करें, मैं उनकी बातों में यह रिस्पांस नहीं करना चाहता है। जैसे मैंने आपसे कहा और अगर आप मेरी तक्रीड सुन रहे थे तो इसका जवाब मेरी तक्रीड में था आप ने शायद सुना नहीं। मैंने क्या कहा कि पर्मिनिट करने से पहले यह करना जरूरी था कि हैं कितने क्योंकि यहाँ बहुत से नंबर चल रहे थे कोई कह रहा है कोई डीड़ लाग खेरा था कोई दो लाग कह रहा था विना यह जाने हुए कि हम बैडिक करने हैं हम क्या रेयुलराइज करते तो पहले सब कैमिटे की सब कमीटी बैटी उन्होंने नंबर तै किया जब नंबर तै हुआ फिर रेगुलराइजेशन का प्रोसेस शुरू हुआ लेकिन हमारी बदकिस्मती कि पहले सहलाब आया और उसके बाग वक्त खत्म हुआ अगर हकूमत दुबारा आई होती आज वो तमाम डेली वेजर जो है वो रेगुलराइज हुए होते चलिए फनस्तिन इन लोगों कि किस रोका मुझे तो अब हकूमत छोड़े हुए नाव साल हो गए इन नाव सालों में इनसे क्यों नहीं हुआ उम्मेंशन का शुरूआत की वो डिस्टिक पूंच से इतना शुरूआत की उसके लिए मैं इनको मबालगा जलता हूं और उमीद करता हूं कि आने वाले पर्त में और ज़्यदा प्रोग्राम अमरे डिस्टिक पूंच में और ज़्यूरी पे ज़्यदा से ज़्यदा हूं कि आपके नोटिस में एक चीज़ आऊंगा पूंच की जो अवाब हैं पूंच के जो लोग हैं इनका नेशन कांफ्रेंस के साथ एक बड़ा जाती जिए रिष्टा है बहुत से मुश्कलाद आई बहुत सी परेशाना आई लेकिन पूंच के नोटवा मुभार्टा बात दूंगा कि गामोग सर्पंच का एलेक्शन हो मुझपंडी का एलेक्शन हो या वो बीडिसी का एल आज हमारे लोग बहुत मुश्किलाथ में हैं आज अगर आप लेखें कि बिजली के बिल और पानी की जो इस समस्चा है आज लोग इतनी जदो बड़ती है और पेंशन जो हमारे लोग लेते हैं आज उनकी पेंशन बिल तो वहां पर नहीं बिल रही है मैं जो मैं एक आफिसर के पाव बेटा था उसे मुझे कहा कि आपकरा हमेशा हमारे मुझाबत करते हुए यह जो है